हेलो गाइस, आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है हमारे नए वीडियो में। आज इस वीडियो में बात करेंगे ECS ROME ITELY की जो T10 series चल रही है, इसके बावनवें मैच और आज के दिन के पहले मैच के बारे में। यह मैच खेला जाएगा बोलोन्या वर्सेस रोमा कैपेनल के बीच मैच खेला जाएगा। मैच की टाइमिंग है साढ़े बारह बजे स्टार्ट होगा इंडियन टाइमिंग के अनुसार। डेट 22 अगस्त 2024 आज की है। वेदर की बात करें तो वेदर क्लियर है, बारिश के कोई भी चांस नहीं है। वेन्यू देखें तो Roma cricket ground Rome Italy में मैच खेले जा रहा है, तो आज का इसी वेन्यू पर है। पिच रिपोर्ट की बात करें तो एक आर्टिफिशियल पिच है जिसके बिहेवियर में कुछ भी चेंज नहीं होता है, सेम रहती है बैटर और बॉलर के लिए। एवरेज स्कोर की बात करें तो एवरेज स्कोर 120 से लेकर 130 का देखने को मिल रहा है। और वेन्यू रिकॉर्ड की बात करें तो इस वेन्यू पर इस सीरीज के इक्यावन मैच कंप्लीट हो चुके हैं, जिसमें से 26 मैच जीती है बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम और 25 मैच जीती है बैटिंग सेकंड करने वाली टीम। यानी बैटिंग फर्स्ट या सेकंड को कोई खास एडवांटेज नहीं है, ठीक है। पहले बात करते हैं पहली टीम बोलोन्या की। तो आप वीडियो को पूरा देखना बिना स्किप करें ताकि आपको इस मैच से रिलेटेड सारी जानकारी मिल जावे, कौन सी टीम मजबूत है, कौन सी टीम वीक है, किस टीम के कितने प्लेयर लेने हैं, किसको कैप्टन बनाना है, किसको वाइस कैप्टन बनाना है, सभी के बारे में डिटेल में बात करेंगे, ठीक है। पहले बात करते हैं बोलोन्या की, जिसके इस टूर्नामेंट में ग्यारह मैच हुए हैं, चार मैच इनकी टीम जीती है, सात मैच इनकी टीम हारी है, ठीक है। लास्ट मैच जो खेला गया, जो इसी टीम के खिलाफ कल के दिन में हुआ था, तो उसी के हिसाब से हमने बैटिंग ऑर्डर प्लेइंग इलेवन सेट कर रखा है। तो पहला प्लेयर जो ओपनिंग कर रहा है वो है अंकुश कुमार, ठीक है। अंकुश कुमार ने इस टूर्नामेंट के 11 मैच में दो सौ पचहत्तर रन बनाए, चार ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए जीरो विकेट लिए। बॉलिंग कंफर्म नहीं करा रहा है लेकिन बैटिंग अच्छी कर रहा है, इस वजह से इसको आपको बिल्कुल पिक करना है। इसके साथ में ओपनिंग कर रहा है मलिक सरफराज, जो भी बहुत अच्छी बैटिंग कर रहा है। ग्यारह मैच में दो सौ सत्तासी रन बनाए, छब्बीस की एवरेज से। इंपॉर्टेंट है क्योंकि बढ़िया रन बना रहा है और अच्छी एवरेज से रन बना रहा है और अच्छे स्ट्राइक रेट से, आपके लिए बिल्कुल पिक करना है इसको, ठीक है। नंबर तीन पर बैटिंग कर रहा है हासिब खान, जिसने 11 मैच में एक सौ बयालीस रन बनाए, 22 ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए पांच विकेट लिए। स्टार्टिंग ओवर्स में गेंदबाजी, साथ ही डेथ ओवर्स में भी गेंदबाजी कर रहा है, इसलिए इंपॉर्टेंट है। साथ ही नंबर तीन पर बैटिंग बिल्कुल पिक करना है। इसके बाद है फैजान नाजिर, ग्यारह मैच में एक सौ उनचालीस रन बनाए, सत्रह ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए सात विकेट लिए। बैटिंग के साथ साथ आपको डेथ ओवर्स में दो ओवर की गेंदबाजी दे रहा है, बहुत बढ़िया प्लेयर है, ट्राई करना है बिल्कुल। इसके बाद है सफकान अब्दुल्ला, इस टूर्नामेंट के दस मैच में एक सौ पचास रन बनाए, अट्ठारह ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए पांच विकेट लिए। जो सभी प्लेयरों की आरएफ लिखा हुआ है सभी प्लेयरों के नाम के नीचे, उसका मतलब रिसेंट फॉर्म है जो इसी टूर्नामेंट की है, ठीक है। तो सफकान अब्दुल्ला ने इस टूर्नामेंट के दस मैच में एक सौ पचास रन बनाए, अट्ठारह ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए पांच विकेट लिए। बैटिंग से भी ठीक ठाक कंट्रीब्यूट कर रहा है, साथ ही बॉलिंग भी कंफर्म करा रहा है, इस वजह से यह प्लेयर भी आपके लिए कंपलसरी, यानी ऊपर के पांचों प्लेयर इस टीम की तरफ से कंपलसरी है। इसके बाद है मोहम्मद इस्ताक, जो कंटिन्यूसली लास्ट के चार पांच मैचों में देखोगे तो गेंदबाजी करवा रहा है और गेंदबाजी अच्छी करवा रहा है, ठीक है। इस वजह से इस प्लेयर को कुछ टीम में आप ट्राई कर सकते हो। रिसेंट फॉर्म देखे इस टूर्नामेंट की तो ग्यारह मैच में साठ रन बनाए, नौ ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए पांच विकेट लिए, इंपॉर्टेंट होगा।
क्योंकि बॉलिंग अच्छी करवा रहा है लास्ट के तीन चार मैच से। इसके बाद है आकाशदीप, जिसने आठ मैच में सैंतीस रन बनाए, बैटिंग से खाली कंट्रीब्यूट करा, बॉलिंग नहीं मिली। इसके बाद है किशन मजर, जिसने आठ मैच में एक रन बनाया। इसके बाद है यासिन खान, जो बहुत बेहतरीन गेंदबाज है, ग्यारह मैच में उन्नीस ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए बारह विकेट ले जा चुका है, ठीक है। इसके बाद है साफरोन अहमद, जिसने एक ही मैच खेला था लास्ट वाला, जिसमें बैटिंग एक ही रन बनाया, ओवरऑल रिकॉर्ड भी कुछ खास नहीं है, डोमेस्टिक का है, दस मैच में बारह रन। इसके बाद है जवाब अहमद, जिसने दो मैच में एक रन बनाया, एक ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए जीरो विकेट लिए। तो यहाँ से जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है वो है यासिन खान। इसके अलावा मोहम्मद इस्ताक ट्राई करना है आपको थोड़ा बहुत, सफकान अब्दुल्ला कंपलसरी है, फैजान नाजिर कंपलसरी है, आसिफ खान, मलिक सरफराज, अंकुश कुमार, ये पांच प्लेयर तो आपके लिए कंपलसरी है, ठीक है। और इस्ताक को अगर आप चाहते हो तो ट्राई करना तो कर सकते हो, वरना ड्रॉप कर सकते हो। बाकी यासिन खान तो आपको बिल्कुल लेना ही लेना है, ठीक है। बात करते हैं बेंच की, तो ये बेंच यहाँ से स्टार्ट हो गई, तो इधर से कोई सा भी प्लेयर खेलेगा तो उसके स्टेट्स आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे, या वीडियो को पोस्ट करके आप देख सकते हो, सभी के स्टेट्स हमारे पास अवेलेबल है, ठीक है। बात करते हैं दूसरी टीम की, रोमा कैपेनल की, जिसके इस टूर्नामेंट में बारह मैच हुए हैं, तीन मैच इनकी टीम जीती है, नौ मैच इनकी टीम हारी है। थोड़ी वीक टीम है, लेकिन इसमें भी कुछ अच्छे ऐसे प्लेयर है जो सामने वाली टीम को आसानी से हरा सकते हैं, ठीक है। लास्ट मैच जो खेला गया उसके हिसाब से ही हमने बैटिंग ऑर्डर प्लेइंग इलेवन सेट कर रखा है। पहला प्लेयर है इयाज अहमद, जिसने इस टूर्नामेंट के पांच मैच में इकसठ रन बनाए, दस ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए छह विकेट लिए। ओपनिंग में बैटिंग, साथ ही मिडल ओवर्स में आपको दो ओवर की बढ़िया गेंदबाजी इंपॉर्टेंट है, और वाइस कैप्टनसी कैप्टनसी का भी बहुत बढ़िया चॉइस है। इसके बाद है एंथनी मोस्का, जिसने सात मैच में उनपचास की एवरेज से तीन सौ पैंतालीस रन बनाए इस टूर्नामेंट में, ठीक है। बहुत तगड़ी बैटिंग कर रहा है, साथ ही तेरह ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए चार विकेट लिए, यानी स्टार्टिंग ओवर्स में आपको दो ओवर की कंफर्म गेंदबाजी भी दे रहा है। इस वजह से इस मैच में सीवीसी का चॉइस एकमात्र यही है, डिफॉल्ट चॉइस है कैप्टनसी का। इसके बाद है एमी गुलाम, जिसने बारह मैच में एक सौ छियानवे रन बनाए, एक ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए जीरो विकेट लिए, यह भी ठीक ठाक बैटिंग कर रहा है, ट्राई करना है आपको। इसके बाद है डैन किरबाय, जिसने बारह मैच में दो सौ सत्ताईस रन बनाए, चार ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए जीरो विकेट लिए, ठीक है। तो यहाँ से डैन किरबाय और एमी गुलाम में से किसी एक प्लेयर को आपको ट्राई करना है, ठीक है। इसके बाद है आमिर हमजा, बारह मैच में एक सौ इकसठ रन, उन्नीस ओवर की गेंदबाजी, दस विकेट, यह भी आपको बैटिंग के साथ साथ दो ओवर की गेंदबाजी दे रहा है, वो भी मिडल ओवर्स में, बिल्कुल पिक करना है। इसके बाद है गैब्रियल पासप्रेती, जिसने ग्यारह मैच में चौंतीस रन बनाए इस टूर्नामेंट में। इसके बाद है कार्तिक राघवन, सात मैच खेला इस टूर्नामेंट में, जीरो रन बनाए, एक ओवर की गेंदबाजी करी, एक विकेट लिया। इसके बाद है अदनान नाइक, जिसने सात मैच में चार रन बनाए, आठ ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए पांच विकेट लिए। डेथ ओवर्स में आपको गेंदबाजी दे रहा था, लेकिन अभी पिछले दो तीन मैच से बॉलिंग बहुत कम करवा रहा है, इसलिए फिलहाल इसको ट्राई नहीं करना है। इसके बाद है अनुजिया, जिसने इस टूर्नामेंट में नौ मैच खेले, जिसमें चौदह ओवरों की गेंदबाजी करवाते हुए अट्ठारह विकेट लिया, यानी बहुत अच्छी गेंदबाजी करवा रहा है, विकेट टेकिंग गेंदबाजी करवा रहा है। इस वजह से आपको इसको बिल्कुल पिक करना है। इसके बाद है रेवल सिद्दीकी, जिसने चार मैच में दो ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए एक विकेट लिया। इसके बाद है साफी बादर, ग्यारह मैच में सोलह ओवर छः विकेट, यह भी आपको स्टार्टिंग ओवर्स में दो ओवर की गेंदबाजी दे रहा है। तो यहाँ से जो इंपॉर्टेंट है वो है साफी बादर। इसके अलावा अनुजिया आपके लिए कंपलसरी है, ठीक है। इसके अलावा आमिर हमजा, डैन किरबाय और एमी गुलाम में से किसी एक प्लेयर को लेना है, ठीक है। और एंथनी और इयाज अहमद तो आपके लिए कंपलसरी है, और कैप्टन वाइस कैप्टनसी की चॉइस है, क्योंकि दोनों ही बैटिंग और बॉलिंग दोनों से अच्छा कंट्रीब्यूट कर रहे हैं और बैटिंग बॉलिंग दोनों कर रहे हैं, ठीक है। बात करते हैं इनों के बेंच के प्लेयर की, तो यहाँ से जय बनुराग है, मोहम्मद मुनफ है, इम्तियाज अली है, लैंड्रो है, माइकल मोरतानी, अली गुलाम, फ्रांसिको बुरतानी और केविन केकुलवाला, फारूक खान, सुमेर अली, मिर्जा इयाज, अल्फंसो, हसन प्रभात, मैक्स डी कोस्टा और फॉरेंसिक कैसल। इनमें से कोई सा भी प्लेयर खेलता है तो उसके स्टेट्स आप वीडियो को पोस्ट करके देख सकते हो या फिर हमारे टेलीग्राम चैनल पर हम आपको प्रोवाइड करवा देंगे, ठीक है। बात करते हैं अपन डेमो टीम के, तो दोनों ही टीमों के जो मैच हो चुके हैं इसके हिसाब से हमने एक डेमो टीम बना रखी है। गुलाम को लिया है, जी पसपलाती को लिया है विकेट कीपिंग सेक्शन से, बैटिंग सेक्शन से मलिक सरफराज और ए जोसेफ को, ठीक है। ऑलराउंडर सेक्शन से आमिर हमजा, फैजान नाजिर, इयाज अहमद, एस अब्दुल्ला, अंकुश कुमार, बॉलिंग सेक्शन से यासिन खान, अनुजिया और हासिब खान, ठीक है। कैप्टन मैंने जैसा वीडियो में बोला था ए जोसेफ और वाइस कैप्टन इयाज अहमद को बनाया। तो फिलहाल के लिए डेमो टीम आप सेव कर लो। डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी, जो डिपेंड करती है batting order, playing eleven, toss update और जो हमारी आ, कोई नया प्लेयर खेलेगा तो उसके स्टार्ट, ठीक है, उसके हिसाब से फाइनल टीम बनती है जो आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी। तो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि आपको इस टूर्नामेंट से रिलेटेड और ECN के सभी टूर्नामेंटों से रिलेटेड आपको सारे वीडियो मिल जाएंगे। जिनके पांच मैच होते हैं तो हम पांचों के वीडियो बनाते हैं ताकि किसी भी मैच में आपको टीम बनाने में दिक्कत ना आए। आप चैनल पर जाके देख सकते हो, हंगरी की जो सीरीज चल रही थी हमने उसको भी पूरी कवर करी थी और ये जो सीरीज चल रही है इसको भी हम पूरी तरह से कवर कर रहे हैं, इटली की सीरीज को भी, ठीक है। तो आप जाके चैनल को देख सकते हो और आपको पसंद आया तो लाइक करना, शेयर करना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। और इस मैच से रिलेटेड सारी जानकारी आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, जैसे batting order, playing eleven, toss update और जो हमारी फाइनल टीम होती है वो। धन्यवाद।